Hello guys, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स, कुछ ऐसे नए टिप्स लेके आई हूँ जिन्हें आप यूज़ करके अपने काम को बहुत ही आसान कर सकते हो और इस टिप्स की सभी को ज़रूरत होती है अपने kitchen और घर के काम को सॉल्व करने के लिए। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। और देखिए, पहले टिप्स हमारी होगी इस तरह के मशीन के जो बोबिन्स होते हैं उसी को लेके। और ये वाला तरीका आपको किसी ने नहीं बताया होगा, लेकिन ये आप जो देख रहे हो वो मैं पहली बार बता रही हूँ। तो देखिए, हम इस तरह के जो बोबिन्स होते हैं इसको अगर हम साथ में रख दें तो इसके जो धागे होते हैं वो उलझ जाते हैं और फिर हमें बहुत टाइम लगता है इसको सही करने में। तो इसके लिए देखिए, हमें इसको किस तरह से रखेंगे, हमें लेना है एक सेलो टेप और सेलो टेप को देखिए हमें थोड़ा सा निकाल के और देखिए इस तरह से मैंने ले लिया है। और जो भी हमारी ये बोबिन्स है इसको देखिए हम अच्छे से इसको समेट लेंगे और समेटने के बाद इसके ऊपर हम इस तरह से लपेट लेंगे। और फ्रेंड्स, आप यकीन करिएगा ये बहुत ही useful tips है। आप इस तरह से अगर ये यूज़ करोगे तो आपका काम बहुत ही आसानी से हो जाएगा और आपको टाइम भी नहीं लगेगा। तो देखिए इस तरह से मैंने इसकी जो है कोना होता है, जो नोक होती है धागे की, उसको मैंने हल्का सा बाहर निकाल दिया है और अब हमने इसको हल्के हाथ से लपेट लिया है। तो अब जब भी हम इसको यूज़ करेंगे तो देखिए मैं आपको बता देती हूँ, बहुत ही आसानी से हम इसको इस तरह से खोल के और इसका जो ये धागा है वो हमें आसानी से मिल जाएगा। तो आई होप ये वाली टिप्स आपको ज़रूर पसंद आई होगी। तो चलिए अगली टिप्स को देख लेते हैं और अगली टिप्स हमारी बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो जो देखिए हमने ये चूड़ियाँ लिया है और चूड़ी हमारे पास ऐसे ही ख़राब हुई अगर पड़ी रहती है तो हम इसका बहुत ही अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए हमें क्या करना है, हमें लेना है सेलो टेप और इस तरह की जो मेटल की चूड़ी है वही हमने ली है। अगर आपके पास में भी ख़राब हुई चूड़ी है, आप उसका यूज़ नहीं करते हो तो आप इस तरह से इसका यूज़ कर सकते हो। देखिए हमें ये सेलो टेप लगा लेनी है इसके ऊपर, देखिए इस तरह से। और लगाने के बाद देखिए जो भी हमारे पास चूड़ियाँ होगी वो हम देखिए इस तरह से सभी में लगा लेंगे। तो फ्रेंड्स, बहुत ही यूज़फुल आइडिया देने वाले हैं, तो आप वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करना। और देखिए मैंने इस तरह से इसको बना लिया है और अब हम क्या करेंगे, इस तरह की हमें डोरी लेनी है। तो इस डोरी को हम दोनों साइड में बांध लेंगे अच्छे से। और बांधने के बाद देखिए फ्रेंड्स, जो हम आपको दिखाने वाले हैं वो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो देखिए इस तरह से हमने डबल टेप से डोरियों को पेस्ट कर देना है अच्छे से। और पेस्ट करने के बाद जो भी हमारी रुमाल होगी वो लगाएंगे हम इसके अंदर। तो रुमाल सॉक्स मैंने इसके अंदर लगाए हैं और आप देख सकते हो कितना अच्छा ये ऑर्गेनाइजर बन के तैयार है। तो फ्रेंड्स, आप इस तरह से भी इसका यूज़ कर सकते हो और आप kitchen में इसको लगा के और जो भी आपके चम्मच होंगे वो आप चम्मच इसके अंदर लगा सकते हो। तो देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, एक एक करके हम इसमें लगा दे रहे हैं और आप देख सकते हो बहुत ही ब्यूटीफुल लगता है फ्रेंड्स। तो आपके लिए ये टिप्स ज़रूर हेल्पफुल रही होगी। और देखिए अगली टिप्स हमारी देखिए कपड़ों को लेके होगी। जब भी हम कपड़े सुखाते हैं तो कभी कभार क्या होता है, इतनी ज़ोर से हवा आती है तो हवा आने से क्या है, ये क्या है, कपड़े इस तरह से फोल्ड हो जाते हैं और नीचे गिरने लगते हैं। तो देखिए अगर आपके भी इस तरह की कोई प्रॉब्लम आती है, दिक्कत आती है तो आप क्या कीजिएगा, जो भी आपकी चिटकन है वो आप देखिए इस तरह से साइड में लगा सकते हो दोनों को, देखिए इस तरह से। तो अगर आप इस तरह से लगाओगे तो आपकी जो बेडशीट है, टवल है, साड़ी है, कुछ भी अगर आप सुखाओगे तो हवा आने पर बिल्कुल भी ये फोल्ड नहीं होंगे और अच्छे से सूख जाएँगे। तो बहुत ही useful tips है, आप इसका ज़रूर से यूज़ कीजिएगा। और अगली टिप्स हमारी देखिए खलबट्टे को लेके होगी और और खलबट्टे में जब भी हम मसाला कूटते हैं तो क्या है, इसमें से आवाज़ बहुत ज़्यादा आती है। तो इसके लिए देखिए हमें क्या करना होगा, हम एक जीन्स का मैंने ये कपड़ा लिया है, पुरानी जीन्स का कट करके, और इस तरह से मैं इसके नीचे लगा लेती हूँ। तो इससे क्या होता है कि ये आवाज़ बिल्कुल नहीं करता है। तो आपके लिए ये वाली टिप्स ज़रूर हेल्पफुल रही होगी। और अगली टिप्स हमारी देखिए इस तरह की खाली बोतल को लेके होगी। और मैंने देखिए ये बोतल का नीचे का पार्ट कट कर लिया है और अब मैं देखिए क्या करने वाली हूँ, हमें इस तरह का ये पुराना सॉक्स लेना है। तो मैंने ये पुराना सॉक्स लिया है और देखिए मैं अब इसके अंदर इस तरह से लगाऊंगी। और लगाने के बाद फ्रेंड्स ये बहुत ही यूज़फुल आइडिया है, आपको ज़रूर पसंद आएगा। देखिए इस तरह से हमें इसको कर लेना है और अब मैं इसमें डालूंगी चावल। तो आप चाहे जो इसको ठहराने के लिए डाल सकते हो। देखिए तो देखिए आप इसको ठहराने के लिए आप जो इसमें चाहे वो डाल सकते हो। और देखिए मैंने ये फ्लावर लिए हैं और आप देख सकते हो ये कितना अच्छा ये फ्लावर कोट बन के तैयार है। तो आप इस तरह से इसका फ्लावर पॉट में यूज़ कर सकते हो। जो भी हमारे पास में वेस्ट चीज़ें पड़ी रहती है तो हम इसको देखिए इस तरह से डेकोरेट करके बहुत ही अच्छी अच्छी चीज़ें बना सकते हैं। तो आई होप आपको ये वाले टिप्स ज़रूर पसंद आए होंगे। और अगली टिप्स हमारी देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए इस तरह के बचे हुए आटे को लेके होगी। जब भी हम रोटी बनाते हैं और जब ये हमारा आटा बच जाता है तो हम इसको फ्रिज में रखते हैं और फ्रिज में रखने से क्या होता है, ये आटा क्या है सांवला पड़ जाता है और रोटी भी अच्छी नहीं बनती है। तो अगर आप फ्रिज में देखिए इस तरह से घी लगा के फ्रिज में रखोगे तो आपका आटा बिल्कुल भी सांवला नहीं होगा, ना ही आपकी रोटी ख़राब बनेगी। तो आई होप आपको ये वाले टिप्स ज़रूर पसंद आए होंगे। और देखिए अगली टिप्स हमारी बहुत ही यूज़फुल होने वाली है। तो देखिए इस तरह के नेल कट को होगी और नेल जब भी हम कट करते हैं तो हमारे नेल क्या है, बिखर जाते हैं, पैरों में आने लगते हैं। तो इससे तो अच्छा है कि हम इसका इस तरह से अगर यूज़ करेंगे तो हमारे नेल बिल्कुल भी नहीं गिरेंगे। तो इसके लिए देखिए मैंने एक आपको पहले भी बताया था तरीका और आज मैं ये दूसरा तरीका बता रही हूँ आपको। तो ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आपको ज़रूर पसंद आएगा। तो देखिए हमने ये सेलो टेप लिया है और सेलो टेप देखिए मैं इसके ऊपर लपेट लूँगी इस तरह से। और लपेटने के बाद देखिए फ्रेंड्स आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। और देखिए इस तरह से हमें ये सेलो टेप लगा लेना है। तो फ्रेंड्स आपको जो यूज़फुल लगे आप उस तरह से यूज़ कर सकते हो इसको।
तो देखिए मैंने ये अलग अलग तरीके बताए हैं। एक मैंने पहले बताया था कि आप क्या है फॉइल पेपर ले, लगा के भी इसको यूज़ कर सकते हो और अगर आपके पास फॉइल पेपर किसी वजह से नहीं होता है तो आप इस तरह से सेलो टेप लगा के भी इसका यूज़ कर सकते हो। तो देखिए मैंने ये लगा लिया है और अब देखिए हम क्या करेंगे, नेल कट करेंगे। तो आप देख सकते हो बिल्कुल भी हमारे नेल बाहर नहीं आएँगे। देखिए जो भी हम नेल कट कर रहे हैं वो इसके अंदर जा रहे हैं। तो इस तरह से देखिए आप इस नेल का यूज़ कर सकते हो। और देखिए अब मैं आपको दिखाती हूँ जो भी नेल थे हमने कट किए थे वो सारे इसके अंदर ही थे और इस तरह से हम इसका यूज़ कर सकते हैं। तो आई होप आपको ये वाला तरीका ज़रूर पसंद आया होगा। और अगली टिप्स हमारी देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और देखिए इस तरह के जो नेल होते हैं वो हमारे हाथ में नहीं आते हैं। जब भी हम इसको देखिए उठाते हैं तो आप देख सकते हो ये हमारे हाथ में नहीं आ रहे हैं। तो अगर हम देखिए इस तरह से सेलो टेप लेके और इसको हम उठाएँगे तो ये बहुत ही आसानी से उठ सकते हैं। तो देखिए हमें इस तरह से सेलो टेप को कट कर लेना है और कट करने के बाद देखिए जो भी हमारे नेल है वो देखिए हम इस तरह से इसके ऊपर लगा देंगे और अब हम देखिए इस तरह से इसको निकालेंगे। जो भी हमारे नेल थे वो इसके ऊपर ही लग गए हैं। तो मैंने देखिए ये पतला वाला सेलो टेप लिया है, आप मोटा वाला सेलो टेप ले लीजिएगा ताकि जो भी सारे नेल होंगे वो सारे एक साथ आ जाएँगे। तो आई होप ये वाले टिप्स आपको ज़रूर पसंद आए होंगे और पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। Bye bye, take care.